क्या हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी के तहत दो मुख्यमंत्री चेहरे होंगे? क्या हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी के तहत एक मुख्यमंत्री के चेहरे पर चुनाव लड़ने का ऐलान विधानसभा चुनाव से पहले कर देना, तो वहीं दूसरे मुख्यमंत्री के चेहरे को लेकर क्या विधानसभा चुनाव संपन्न होने का इंतजार किया जाएगा? नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। Haryana में भारतीय जनता पार्टी के तहत जिस आधार पर दो मुख्यमंत्री चेहरों का ऐलान किया जा रहा है, वो एक तरफ तो nayab singh saini है, जो पहले ही गृह मंत्री अमित शाह द्वारा फैसले के दौरान तय हो गया था कि यही होंगे सीएम चेहरा हरियाणा के और इनके चेहरे पर चुनाव लड़ा जाएगा। दूसरा चेहरा हरियाणा के पूर्व गृह राज्य मंत्री और अंबाला कैंट से प्रत्याशी anil vij। Anil vij का भारी विरोध हरियाणा में देखने को मिला, लेकिन इसके बावजूद जब एक बड़ा सवाल पूछा जाता है जननायक जनता पार्टी के अध्यक्ष अजय चौटाला के जरिए, तो अजय चौटाला से जब सवाल किया जाता है कि anil vij का दावा है कि वो तो सीएम पद की दावेदारी के रूप में आगे आ रहे हैं और विधानसभा का चुनाव लड़ना और अपनी अंबाला कैंट सीट को बचाना, इसके बाद सीएम पद को लेकर दावेदारी ठोकना, ये दर्शाता है कि खुद anil vij इंतजार कर रहे हैं और समी, सही समय आने पर वो कहीं ना कहीं सीएम पद को लेकर पेशकश भारतीय जनता पार्टी के सामने फिर से कर सकते हैं। अजय चौटाला की तरफ से बयान दिया जाता है कि anil vij का ये बयान दर्शाता है कि भारतीय जनता पार्टी के तहत क्या अब दो चेहरे होंगे मुख्यमंत्री के, अगर दो चेहरे होंगे तो क्या बगावत शुरू हो जाएगी? एक तरफ nayab singh saini, एक तरफ anil vij, दूसरी तरफ राव इंद्रजीत सिंह। कई चेहरे तो भारतीय जनता पार्टी में सीएम पद की लालसा के साथ विधानसभा चुनाव लड़ने की बात करते हैं या अपने समर्थक प्रत्याशियों को लेकर सामने आते हैं और सीटों की मांग करते हैं। अब इस आधार पर देखा जाए तो साफ तौर पर जाहिर है कि अजय चौटाला का बयान कहीं ना कहीं सही साबित भी हो सकता है। भारतीय जनता पार्टी जहां तमाम राज्यों में दो उप मुख्यमंत्री नियुक्त कर सकती है, तो भारतीय जनता पार्टी दो सीएम चेहरों को लेकर भी सामने आ सकती है। क्या ऐसा मुमकिन हो पाएगा और ऐसा क्या भारतीय जनता पार्टी की कोई रणनीति नजर आ सकती है जैसा अजय चौटाला ने कहा? आपको क्या लगता है? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दें। देखते रहें SPN9news। धन्यवाद।